Everyone today is talking about live consciously लेकिन फिर हम क्यों नहीं रह पाते हैं? I'm Sohail Zindani and you are watching Sonder. Living consciously, I think this is something that is gaining a lot of momentum, इसके ओपर बहुत सारी conversation हो रही होती है और मैं मज़गी बात है, उन लोगों को भी इस पे बात करते वे देखता हूं जिनको देख कर मुझे ही लगता है कि ये किसी भी तरह जी रहे हैं लेकिन at least consciously नहीं जी रहे हैं ये क्यों है? हम सब को पता है हमें consciously जीना चाहिए ये at least उसके लिए effort करनी चाहिए लेकिन फिर गड़वड कहा हो जाती है? किस वजह से हम इतना compulsively जीते हैं? किस वजह से हम इतना predictably जीते हैं? तो आज इस वीडियो के अंदर we gonna talk about three obstacles that stops us from living consciously and I really hope that these three resonates with you and I look forward के इस पे आपकी क्या रहा है या आपकी क्या थौट है? आएं इन तीन obstacles को discover करते हैं सबसे पहला obstacle है competitiveness और ये competitiveness of course हमें school से हमारी early age से हमारी sibling के level से हमारे अंदर डाली जाती है उससे बहतर करना है, उससे आगे जाना है, उससे जीतना है और ये इतना deep rootedly अब हमें बेच दिया गया है कि हम इसके बिगेर खुश रही नहीं सकते मैं आपको एक example देता हूँ आपने कहीं कोई plot book कराया और उसमें आपके 10 लाग का नुक्सान हो गया, आप दुखी है लेकिन जहां आपको पता चलता है कि किसी और का 15 लाग का नुक्सान हुआ है आपको 5 लाग का नफ़ा महसूस होने लग जाता है कहां से आया ये, ये है competitiveness sickness जो हमारे दिमागों के अंदर इतनी गुज गई है कि आज मुझे अगर जिंदगी की पहली गाड़ी मिलती है तो उस गाड़ी के मिलने की खुशी अभी तक पूरी तरह हुई नहीं थी और अगर पता चल जाए कि पडोसी को से बहतर गाड़ी मिली है दिस एस यह कॉले ये है competitiveness sickness और competitiveness sickness is the first obstacle जो हमें consciously जीन इनी नहीं देता The other obstacle is our favorite media and media by all forms in fact अब तो in fact कहा जाए कि social media by all forms इस मीडिया ने किया क्या? ये मीडिया ऐसी सलाइयत रखता है कि आपके घर में, आपके कमरे में घुस कर आपको डिप्रेस कर देता है आप अच्छी भली vacation करके आए और आप ने सोचल मीडिया के किसी handle पे देखा कि आपके कोई और जानने वाले जो vacation करके आए हैं उसकी तसावीर आपकी vacation से बहतर आई है बस हो गई है आपकी सारी vacation side way what a sadness what a what a misery it is but this media ने हमें although इस नाम पर बेचा गया था कि it's good to be informed it's not being informed it's now being compulsively obsessed with what others are doing rooted into the same competitiveness sickness but the challenge this time is media and that is taking away all the joy आज मैं पाकिस्तान के बारे में किसी से भी बात करता हूँ तो वह आपको generally बुरा तासूर मायूस तासूर देता वही पाया जाएगा और आप जरा उसका bank balance देके तो उस bank balance में कहीं से भी मायूसी की कोई जलक नहीं होगी लेकिन मायूसी पूरी speed से फैला रहा होगा क्यों क्योंकि वो consciously नहीं कर रहा compulsively कर रहा है क्योंकि जब भी वो TV खोलता है जब भी वो Twitter देखता है उसको कोई ना कोई दुख की कबर बताई जाती है और हमें बड़ी खुशी होती है दुख की कबर share करने में आप देख लेना क्यों फजूल किसम के programs की TRP ज्यादा होती है क्योंकि लोगों को इस तरह की मनूस चीजे शेर करने में बहुत खुशी होती है and I think this is stopping us massively from stopping us from seeing opportunities stopping us from seeing hope and pushing us to live in a very compulsive non-conscious way तीसरा और शायद सबसे खुबसूरत obstacle है consumerism आप वो चीजे खरीदे हैं जिसकी आपको शायद अगले 100 साल तक कोई जरूरत नहीं है आप बजार जाते हैं आप shopping mall जाते हैं और वो वो चीजे लेकर आते हैं जो अगली दफ़ा तब देखते हैं जब घर में से क्या चीजे ठेक नहीं हैं वो निकालते हैं इस consumerism ने क्या किया इस consumerism ने हमारे अंदर से शुकर eliminate कर दिया आप आज एक बहुत अच्छा जूता लेकर आते हैं और कल आप उसमें किसी को और अच्छा जूतावा पैनावा देखते हैं या उस company ने एक नया जूता लांच कर दिया उसको देखते हैं तो सारा दिमाग उसके ओपर चला जाता है कि यार ये क्यूं नहीं लिया मैंने थोड़ा जल्दी कर दी मैंने लेने के अंदर ये ले ले लेता तो जादा बहतर होता consumerism की ख्वाइश ही यह है कि आप जो दो जीन्स में गुजारा कर सकते थे अब आपके पास कम से कम 300 जिन दो जूतों या तीन जूतों के साथ आप रह सकते थे उसमें अब आपके पाप 200 और अगर नहीं हुए तो आप काफी हद तक दुखी होंगे आपके पास सबसे बहतरीन गैजेट होना जरूरी है सबसे लेटिस्ट फोन होना जरूरी है वरना खुदाना खौसता जब आपको अमेरिका का प्रेजिडेंट राय मांगने के लिए फोन करेगा तो उसको कितना दुख होगा यार यह तो पुराने वाले मॉडल पर मुझे राय दे रहा है यह तीन चीज़ों ने competitiveness उसी के root से media और फिर उसी के root से consumerism इसने हमें बिलकुल जिसको हम कहते हैं न lock कर दिया है into a very compulsive cycle हम रोज सुबा उठते हैं रोज उसी hustle के लिए भागते हैं और फिर सो जाते हैं I think हम लोगों को as humans एक massive pause की जरूओत है unfortunately वो pause हमें recent history में मिला तो था लेकिन किसी अच्छी reason की विजा से नहीं मिला था लेकिन even then you saw the earth healing you saw overall health improving apart from the disease it had but in general those who were not getting into that disease everything was improving the joint docks was getting better why because the media the influence of consumerism and the competitiveness took a took a slow run and it had a positive impact on all of us so just to conclude I think यह बहुत जरूरी है हमारी conscious living के लिए के सबसे पहले हम compete तो करें लेकिन अपने आप से करें यानि कल से बहतर होने की कोशिश करें इसमें जलन और envy नहीं होती इसमें शुकर और बहनत होती है हम media के बारे में selective होना सीखें हम यह देखना सीखें कि जो राए दे रहा है वो राए कहीं उसके interest की तो राए नहीं है क्योंकि अगर वो उसके interest की या उसके cause की या उसके propaganda की या उसके cult की राए तो वो फिर उसकी राए है और उस राय को आप क्यों बाई करते हैं आज हम जितना इस मीडिया के बारे में बुलाबला करें इस मीडिया ने एक option दिया हमें इसके algorithm हमें allow करते हैं ये choose करना कि हम क्या देखना चाहेंगे आपका YouTube feed आपको उसी किसम की वीडियो दिखाता है जो आप देखना चाहते हैं तो शायद एक हफ़ते की या दो हफ़ते की कोशिश तो करके देखें अपना content जो आप intake कर रहे हैं उसको बहतर करने की और सबसे आखेर consumerism इस बात को मान लें कि आपके पास कभी भी सबसे ज्यादा और सबसे latest कुछ भी नहीं हो सकता जब वापिस चला के मैं आ रहा था तो मैं काफी तेज़ चला रहा था दो-तीन दफ़ा मेरे अबा ने टोका भी लेकिन वो जवानी खोन यूना तो आपके अपने घर के लिए गली में बुड़ा तो मेरे आगे गदा गाड़ी वाला जा रहा था तो आफकोर्स मुझे उसके साथ चलना पड़ा और फिर फाइनली मैं अपनी गाड़ी रोकी तो मेरे अबा ने कहा कि तुन्हें कितनी देर गाड़ी भगाई लेकिन एड़ में गदा गाड़ी वाला फिर भी तुझसे आगे था कोई ना कोई आगे रहता ही है लिव कॉंशिसली लाइफ इस गॉना हापिन ओन्डी वन्स तो यू इसे कंपल्सिली कंपेटिटिवली जीने में जाया ना करते हैं खुश रहे